महिला के साथ हुई दुशकर्म और उसके साथ वीडियो वाइरल करने के तीन सब्दा पुराने मामले में पुलीज ने तीन आरोपियो कूप किरफतार किया है आपको बता दे पीडीता दुआरा चोहान कालोनी अशोक नगर में हुई आप भी थी की रिपोर्ट की गई थी को गिरफतार कर लिया है आरोपियो को गिरफतार करने वाली टीम को दस हजार रुपे का पुरुषकार से नवाजा गया में चोबिया थाना अंतरगत कल एक महिला द्वारा अपने साथ दुषकरम करना एक वीडियो बनाना और उस वीडियो को डिस्टिब्यूड करने का ऐसा एक मामला जो है उप्रकाश में लाया था महिला संबंदी अपराद को तुरंत गंभीरता से लेते हुए एडिशनल स्पी के नित्रित्व में जो है टीमों का गठन किया गया था और इसमें भी जो हमारी थाना चौबिया की टीम है उसको बड़ी सफलता हाथ लगी है मातर बारा घंटे के अंदर इस घटना के जो तीन अभ्युक्त थे जो नामजद अभ्युक्त हैं मनोज यादो अखिलेश यादो और अनिल यादो इन तीनों को गिरफ्तार कर लिया गया है और इस महिला संबंदी अपराद इस दुश्कम के अपराद में वीडियो बनाने उसको डिस्टिबूट करने में इसमें दोशी पाते हुए इनको भी जो है जेल भेजा जा रहा है और ऐसा सरहान ये कारे करते हुए मातर बारा घंटे के अंदर इसको गंभीरता से लेते हुए इस घटना का खुलासा करना और इस घटना के तीन व्यक्तियों के रफ्तार कर लिए थाना चौबिया के टीम को दस जार रुपय ऐसे इनाम से भी इसको पुरशक्टिबूट